हेलो बच्चो कैसे हुग आप लोग I hope you people are enjoying this lockdown with your family and you are also studying along with lockdown at your home you are not simply enjoying so here after square root here one new method of to find out the square root square root by division method square root by division method we are going to know about this method square root को division method से कैसे find out कर पाएंगे इसके बारे में आईए हम लोग देखते हैं कैसे find out करेंगे तो यहाँ पर suppose एक number हमने ले लिया है 4489 डवल 489 तो सबसे पहला काम हम लोग जो करते हैं square root division method से निकालने के लिए सबसे पहले इन numbers की pairing कराते हैं क्योंकि normal division में क्या होता है जब numbers copy करते हैं तो single digit आती है यहाँ पर नीचे copy करते हैं लेकिन यहाँ पर पूरा का पूरा pair copy हो जाएगा तो इसके लिए सबसे पहला काम क्या करते हैं कुछ rules है यानि कि कुछ name काईदे हैं दो चार बार आप practice करेंगे आसानी से आएगा आएए देखते हैं चलते हैं इसके सफर पे सबसे पहला काम यह देखते हैं कि यह क्या है 44 क्या है 44 आपको table पढ़नी है 44 सबसे बड़ी बात यह होती है कि यहाँ पे जो number लिखेंगे न जिस number की table पढ़ेंगे वो number की table उतने ही time पढ़नी पढ़ती है सबस यहाँ पे 44 है तो 44 के लिए अगर हम पढ़ें तो मा लिजे 5 की table पढ़ेंगे यहाँ पे मैंने चलिए थोड़ी देर के लिए समझो 5 लिख दिया तो 5 की table हमें 5 time ही पढ़नी पढ़ेगी यह इस division method में कमपलसरी होता है यही चीज आपको थोड़ा ध्यान में रखना है तो suppose अगर मा लिजे 5 की table 5 time पढ़ेंगे तो 5 5 जा 25, 44 से 25 तो कम हुआ न तो यानि कि हम 5 से हमारा काम नहीं होगा तो 6 के पास जाएंगे 6 6 जा यह देखे 6 यहाँ लिखा तो यहाँ भी 6 हम लोग लिखेंगे 6 6 जा 36 अब इसी तरीके 36 is also less than 44, 7 के पास जाएंगे 7 7 जा 49, 7 7 जा 49, 49 is greater than 44, it means हम 6 के पास ही रहेंगे, 6 से ही काम करेंगे अपना, तो 6 6 जा 36, यहाँ पर हमने लिख दिया, 36 लिख दिया, यह देखे इसको माइनस करेंगे, तो 44 से अगर 36 को माइनस करेंगे, तो आएगा 8 आएगा, कितना मिलेगा हमें, 8 मिलेगा, चलिए, और यहाँ पर जाएगा 0, अब यहाँ पर देखें, जो कॉपी करते हैं, नॉर्मल डिवीजन में क्या होता था, कि इससे 44 तक सपोज हो गया है, तो 8 सिर्फ कॉपी होता है, लेकिन यहाँ पर सिर्फ 8 ना करके 89, यह जो पूरा का पूरा पेर ही चला आता है नीचे, तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, 89 लिखेंगे, next step क्या होता है, यहाँ पर क्या करते हैं, यह जिस number की table जो हम लोग पढ़े होते हैं, इसी को again, one time more, again we have to add this number in the number, whatever number we have taken for the division purpose, तो यानि कि 6 लिखा है, तो 6 ही इसमें add करेंगे, तो यह 6 और 6 मिलके क्या हो जाएगा, 12, 6 6 क्या होता है, 12 होता है, तो यह दिखे 12 हो गया, अभी क्या करना है, हमें इस 12 के side में कोई एक ऐसा number लिखना है, जो number यहाँ पर लिखेंगे, वही यहाँ पर लिखना पड़ेगा, यानि कि वो number लिखने के बाद में जो यह नया number बनेगा, इसकी table हमें उतने time ही पढ़नी पड़ेगी, जो number यहाँ 7 here, we have to write 7 here also, यानि यहाँ भी हमें 7 लिखना ही पड़ेगा, अब क्या करना है, 127 की table 7 time पढ़नी है, ठीक है न, तो यह काम आप रफपे भी कर सकते हैं, कैसे कर पाएंगे, देखें मैं table आपके सामने पढ़ रहा हूँ, 7 7 जा, 49, 49 का 9, carry 4 आएगा, 7 2 जा, 7 2 जा, 14, और 14 मे 4 add करेंगे, तो कितना आएगा, 18, 18 का 8 लिखा हमने, carry कितना आएगा, 1, 7 जा, 7 और carry 1, 8 आगया, अब देखें इसको हम लोग माइनस करेंगे, तो यह आगया, 00, नीचे 00 आगया, बस यही पर इसका game over हो गया, अगर आगे और करना होता, तो आगे भी हम लोग करतें इसको, यानि कि, hence, यहाँ पर इम लिख पाएंगे, hence, the square root of, the square root of, double 4, 8, 9, is what? this 67, 67 is your answer, 67, यहाँ पर देखें अच्छा, एक चीज़ और भी मैं आपको बताना चाहूंगा, यह जो pairing कराते हैं न, हम लोग numbers की, कभी भी अगर हम number की pairing कराएं, यह चीज़, यह हमें क्या बताता है? it shows that, whatever answer will come, that will be of number of digit equal to the pair, number of pairs, for the given number, जैसे यहाँ पर, double 4, 8, 9 के 2 pair बने, यह जो इसका answer आया, वो 2 digit का होगा, 3 pair बनते तो answer 3 digit का होता, 4 pair बनते तो 4 का होता, इस तरीके से होता है, so, इसी तरीके से यह देखे, एक और भी देखते हैं, दूसरा हम लोग देखते हैं, 7,921, इसके लिए अगर हम देखेंगे, तो यह देखे, सबसे पहला काम pairing कराएंगे, pair बना दिया हमने, 2 pairs बने, या answer जो आएगा, वो 2 digit का होगा, कितने digit का होगा, 2 digit का होगा, अब यहा 9,9,81 is greater than 79, तो यानि कि 8 की table, यहाँ पे हम लोग 8 लिखेंगे, यहाँ भी 8 लिख देंगे, और यह हो जाएगा, 8,8 जा 64, 9 में से 4 जाएगा, तो कितना आएगा, 5, 7 में से 6 जाएगा, 1, यह देखे, पूरा का पूरा pair 21, यहाँ पे copy कर लेंगे, यह number बन गया, 1521, यहाँ यहाँ पे कोई एक ऐसा number लिखना है, जो number लिखेंगे, जैसे यहाँ पे किया था, जो number लिखेंगे, वही number यहाँ लिखेंगे, और इसकी table उतने time पढ़नी पढ़ेगी, इसके लिए, तो यहाँ पे जो number हमें लिख पाएंगे, last में 1 है, तो यानि कि 9 यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, अब यह 9 लिखा, तो यानि कि 169 की table 9 time पढ़ेंगे, तो 169 की table 9 time पढ़ेंगे, आप रखे multiply करके इसको check कर पाएंगे, तो करेंगे तो यह देखे कैसे होगा, 99 जा, 81, फिर यह देखे, 96 जा, 54, और 54 में 8 add करेंगे, तो कितना आएगा, 62, carry 6 आया, 9 बन जा 9, और 9 और 6 कितना होता है, 15, तो यह देखे, आपको मिल गया, same number मिल गया, same same, 0 आजाएगा, 0 आगया, बस यही पे इसका game over, यह आपका काम हो गया, it means the final answer for this, hence, यहाँ पे आप लिख पाएंगे, hence, under root 7, 9, 2, 1, is equal to 89, this is your answer, this one is your answer, this 89, so this is the method to find out the square root by division method, एक example और भी देख लेते हैं हम लोग, यहाँ पी यह देखे, कुछ इस तरीके से, 7, 1, 2, 8, 9, अब इसमें देखे, pairing कराएंगे, तो यह देखे, यहाँ पे देखे, दो pair complete है, लेकिन तीसरा pair incomplete है, बट, तीसरा pair incomplete है, कोई बात नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो answer आएगा, वो 2 की टेबल, 2, 2 जा 4, 7 से कम है, तो यहनी 3 के पास जाएंगे, 3, 3 जा 9, 9 जादा हो रहा है, तो यहनी 2 की टेबल पढ़ेंगे, कोई दिक करते हैं, यहाँ पे 2 लिखा, तो यहाँ भी 2 लिखेंगे, और 2, 2 जा 4, यह देखे, 7 से 4 जाएगा, 3 आएगा, next pair 12 आपका है, 4 हो जाएगा, और जैसे यह 4 होगा, अब हमें क्या करना है, यह 312 है, 4 के साइड में कोई एक ऐसा नंबर लिखना है, जो नंबर लिखेंगे, उसकी टेबल उतने टाइम पढ़ेंगे, जो कि 312 से जादा नहीं होनी चाहिए, यह आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, त यहाँ भी मुझे लिखना पढ़ेगा, 6, तो यानि अब यह नंबर बन गया, 46, मिस्ट वी हाब टू, रीट, वी हाब टू, मुल्टिप्लाई इस 46 बिद 6, to get some number, whatever number we are going to get for here, तो आप आईए देखते हैं, 6, 6 हा 36, 6 हा 36, carry 3 आएगा, और 6, 4 हा 24, 24 में 3, 8 करेंगे, तो कितन आएगा, यह देखें, यहाँ पर 12 से 6 जाएगा, 6 आएगा, यहाँ पर 10 में से 7 जाएगा, तो यहां पर 3 आजाएगा, यहाँ पर 0 आजाएगा, और next pair आपका, यहाँ पर कॉपी हो जाएगा, पूरा हमें मिल जाएगा 46 में 6 प्लस करेंगे तो मिलेगा 52 कितना मिलेगा हमें 52 मिलेगा इस 52 के साइड में अब हमें कोई एक ऐसा नंबर लिखना है जो की इसके लिए complete हो तो वो नंबर हमारा जो रहेगा वो रहेगा आपका 7 रहेगा तो यह यहाँ पर 7 लिखा तो यहाँ भी हमें 7 लिखना पड़ेगा और यह 7 लिखना पड़ेगा तो यानि कि अब यह नंबर 527 है 527 की टेबल 7 टाइम पढ़ेंगे हम लोग 527 की टेबल 7 टाइम पढ़ा तो हमें जो नंबर मिलेगा देखें 77 जा 49 carry 4 आएगा 7 टू जा 14 14 मे carry 4 8 कराएगे तो 8 आएगा 7 टू जा 14 18 हुआ 1 आया अभी क्या 75 जा 35 और carry 1 8 करेंगे 6 चलिए देखें very nice हमें same same number मिल गया है minus करेंगे 0 आएगा 0 आते ही हमारा काम हो गया तो यहाँ पर हम लोग बोल सकते हैं hence for this 7 1 2 8 9 answer will be 267 this is your final answer तो इस तरीके से आपने देखा यहाँ पर मैंने आपको बता है था ना इसका answer कितने digit का होगा 3 digit का होगा तो देखे 3 digit का answer है answer को verify करने के लिए आपको क्या करना होता है कुछ नहीं करना है square root है square root निकाला आपने answer यह मिला whatever answer you are getting you have to multiply the same number once with each other एक दूसरी के साथ एक बार दोनों को multiply कर दो अगर आपको यह चीज यह number मिल जाता है it means your answer is fully right कोई भी गलत करनी सकता I hope you people understood these things and you will try to make the practice of all these things in your rough notebook it will be so much beneficial for you thank you